हेलो फ्रैंक्स, तो आज हम पढ़ने जाएं इंग्लिश ग्रामार की वोईस तो यह तो हम जानते हैं वोईस में एक्टिव और टैसिक होता है लिकिन हमें ए जानना है वोईस टार्ट करने से पेले की वोईस प्याएं तो वोईस भार्ट की एक एसी फॉल है जो रिप्रेजेंट करती है कि सब्जेक्ट केसे काम कर रहा है और ऑब्जेक्ट को हम कितनी प्रायोरिटी दे रहे हैं यह वोईस का में चीज़ है subject केसे काम कर रहा है subnyt यaha iber do work जो हम बेकभण में बोलता है na जो करता जो बेकभणी में हम बोलता है तो वो केसे काम कर रहा है और object को हम कितनी priority के रहे हैं यह भी समझना word और object में तौनों में effect होता है यह भी समझने कहा देखता तो हम तो जाते है वोईस में active or passive होते हैं तो पहले active or passive में जाने से पहले में आपको तोड़ा यह समझा लेता हूँ वोईस में क्या किया जरूरी है वोईस में देखिए tense tense तो बहुत important है तहकर तो नहीं होगा प्रेजने निदेट, past intasanis olmuş, future continuous, present fønt toian weathernya, present perfect, past perfect, future perfect, present perfect, past perfect motion, future perfect तो यह नहीं लग्त इत prominent है और tense हमें याद लगना पढ़ेगा कि अगर return someита present definite रहत है यह को प्सक्रामस न सबकुछ ayande में Today सब कुछ सब रहर अन्ट न रर्खेंगे अभर सब आधिए और परता में लिखेंगे पर आप सब Ayande अब कर्सक्राम देड हैं न दिमठेंगे क्डिक दाना हां सब करी men तो चाहिए नहीं एक करम चाहिए लोगा जब हम पेसिंट में convert करेंगे तब हम मोरेल और और उप्षिरली वर्ट का बहुत ही महतुआ हो LEM LEM भी लगेगा IMPERATIVE IMPERATIVE SENTENCE को आप जानते हैं जो हम लोग COMMAND और हम लोग request कोई order करते हैं तो यह चाहिए चीज़ हमें voice में याद रखना पनेगा तो active में हम क्या देखते हैं active में हम देखते हैं कि जिसमें subject main word और object रहता है और basic में subject plus helping word plus main word तब क्या हो चाता है main word 1 से main word 3 हो चाता है और plus preposition plus object अगर जरूर पर रहे तो हम preposition लगाता है तो यह जो voice है यह पुरा subject और object का ठीवे जहें voice में क्या होता है subject and object क्या होता है change होता है subject part subject plus main word plus object अगर आप active voice में लेके object क्या होता है जबोन पेसितमे लाएंगे तब object आगे आजाता है तो यह जीज़ हमें याद रखना पड़ेगा कि voice में actively बोलिये, passive बोलिये, दोनों एक ही है, दोनों का active में जो बोल रहा है, वो passive में ही single बोल रहा है, जैसे woman, right से letter, और passive में क्या करेंगे, letter is written by woman, तो इसमें बात है कोई difference नहीं, ये की बात बोल रहा है, लिकिन difference क्या है, difference ये है कि कहने का तरीका, कहने का तरीका change हो जाता है voice में, ये ही एक बहुत बना difference है, कहने का तरीका change हो जाता है, active और passive दोनों एक ही है, ये बात याद रहा है, लेकिन दोनों का कहने का तरीका ये होता है, हो जाता है change हो जाता है, तो ये बात याद रहा है, तो active में हम लोग अगर subject plus member one plus object अगर हम object होता है और passing में हम लोग क्या करते हैं इसको हम लोग तरीका अलब कर देते हैं तब हम लोग object सामने आ जाता है और subject पीछे चला जाता है और subject के बाद हमें helping बार और model बार हमें head करना करता है तो यह बात याल करते हैं तो जैसे कि जैसे कि यह दिख दिए एक है subject plus member one member one यह याद रखी member one plus subject member one तो सबज़ते member one तो में अगर की जैसे go and guard, go के है member one went के है member two और guard के है member subject, member one plus object और जाब यह पेसिप में आ जाएगा तब क्या होगा? object आ जाएगा subject plus helping word plus member one के हो जाएगा इसमें? member eight जरूर याद रखा यह जिवाद की खुशा लेना एक्टिव में जाब आँ voice में voice में जाब आँ एक्टिव से पेसिक में लाएगे ता आँ आँ यह जो member one है चाहे वो past में हो future हो जो कुछ भी हो present में हो member one क्या हो? member one member three member three में कौन word हो जाएगा? अगर वो हो याद तो क्या होगा? गार हो जाएगा? एक्टिव दे रहा हो जाएगा? यह याद तो क्या होगा? में क्या होगा? member three plus अगर जरूरत पड़े अगर जरूरत पड़े हमें प्रिपोजिशन लगाना ही पड़ेगा लेकिन अगर कुछ तो sentence ऐसे हमें प्रिपोजिशन प्रिपोजिशन की जरूरत प्रिपोजिशन की जरूरत नहीं ही पड़ेगा लेकिन plus by plus object यह याद रहा subject plus entry plus member three plus by plus object तो यह याद रहा होगा क्या हमें subject जैसे की code example जैसे देखो Mohan writes a letter यह क्या है passive sorry, active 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 में हम कैसे समझेंगे active में हम ऐसे समझेंगे subject plus member वह है object हम कैसे समझेंगे active में helping party जरुरत पर पर देखा यह आपर helping party नहीं है subject plus member वहां plus object तो यहाँ पर हम कैसे passive डल आएंगे अब यह हमेशा सिधा रूप है यह हमेशा दिमाग में याद रखना की पहले देखना sentence से किस tense यह यह बहुत important मोहन राइट से लेटर यह किस tense यह कौन सी tense यह मोहन राइट से लेटर यह उव्यस भी क्या है अब हले present indignit इसको आप simple present भी कर सकते है present indignit products एक ही है सोचना माथ present indignit और simple present हम दोनों एक ही है से simple present भी क्या है इसमें मोहन राइट से लेटर ठीक है ना तो मोहन राइट इसनेवान प्रेजेट में है है जोब डूंक है तो ऐसे में तो इस प्रेजइन की शुब नहीं तो यह आधर्जों प्रेजंट्राइज है अंब ढहुड़ा ओसा समय जो विए जानते हैं और यह शुब म्यों नौन लोग के लिए यह शुब से बोलता हुकिर यह शुब रहा हुकिए अगर यह present में रहे अगर एक डेसिल भी लीजी है डेसिल में से activity करना परता है। गोड़ों के present लिए present tense तो present tense है present intensity हो present continuous ही हो present perfect में रहे पर्फेक्ट डेस्ट के चार जो ही रहे तो हमें इसको पास्ट, अगर प्रेजेंट तो आख सो पास्ट में ही लेक सिपते पास्ट को फूचर में ही लेक सिपते समझ के करना है, कोई को बहुत सुद्नर से जो बेहीं जाता है वो लिखना है कि वो दिवाद से कामी कर रहा है कि वैस गया है यह लेटा रोज सिर्थें बाई नहीं यह बिल्कुल गवल यह याद रखना है। यह क्या है ? यह प्रेज़ेंट पे है वहां राक्से लेटा है ? मैंने क्या बोला था ? अक्टिव और पेसित में बात एकी है बात एकी है लेकिन ग्या होता है इसमें ? कि हम लोगा इन्ने का तरीका ज की है चीने का तरीका का चींज़ ओना ऐह बाद एक हर呢 में कहने का तरीका चेंज देता है तो इक आद моंवल्ए को तो इस का अनल है कि प्रिजन का पॉसम हुदा अख को विध के आव come is ה거ट आपसा रहेंगी हम उसको past में जो बात present में हम एकित में करेंगे, वह बात हम passive passive में नहीं करें नहीं करें पास्ट सेंटेज को लेखें तो यह हम यहाद रखना है, कि यह Mohan rights writer present में यह तो हम इसको present में ही करना पड़ाएं मैं बेसिक चीज़े में आपको बोल रहा हूँ कि बहुत स्वच जाधा पूक्रोंच में मैं लूह हो इसके में तो महान जाउलिए टरर यहां पर महां टर क्या हूंगाED То क्या होगा एलाटर आप क्या होगा पहले देखो मौहन राइट से लेटर यह क्या है प्रेजेंट में तो यहाँ पे दू और डास ठीका ना तो दू और डास नहीं क्या आता है एम, इस, और डास ठीका ना रूबर डास नहीं अगर हम एक्टिव गोई से पेसिट गोई से कटवाट पर जातों हमें क्या रिखना परेगा एम, इस, तो यहाँ पे एड़र क्या होगा एक एक प्रेजेंट ना तो यह क्या है एड़र थार्ट परसंग्लर नंबर ठीका ना थ जिया होगा एक भी मोहँ, यह आई है एक इसमीजी भात को समझने आ वे एक तो अब हम देखते है जब आición होगा तर अ आप देखिये, मैंकेक में अंतरो, आप सुचेए कि MainVert 1 plus Ing ठीका ना, MainVert 1 plus ing अगर, I मतलब MainVert 1 आप जानते अगर Sing हो जाये, तो क्या होगा, plus ing, सिंधिनिक जो continuous, जो हो रहा है, जो हो रहा है, अभी की हो रहा है, हो रहा है, ठीका ना, में अपको पला रहा हूँ, अजो मिक्राला ओशेट वादार्व आफ्या रहा है दिए इसको कोभिते क्या है कॉंब करता है है तो है तो कॉंब लेह कोई वार्ष में तो हाम क्या तो पर है उसको पैसिट में हम क्या जोडे ही थिए तो यह बाद लगना पोई था इतब ना कोई दी कोई प्रेश ओंसे विसे रहा हो तो हमें विस बादे कंब हो थे बाहने लगाना ही प्रेगा है यह बहुतो इस लिए आइए चाहिए विसे अगर अब शेचिए से प्रेजंट पास कॉडिण से हो तो हमें बी तक हमें लगाना ही पड़ेगा यह बाग दिमाग में तुसा करेंगा तो चलिए एक सेंदेंस बटतें बीइंग के दुआड़ा चाहे वो पास कियो प्रेजेंटियों फीचर यहों बीइंग हमें बगाना ही होड़ेगा सेंटेंसे ठीक है जब हम एक्टिव का जॉप इसी में कॉंडबार्ट करें जैसे की और दो करेंसे接下來 जैसे की जड़ होड़े चाहिए जांथ जांद ça कि रांग इस राइटिंए लेटर रांग इस राइटिंए लेटर तो देखिए या देखिया है कि रांग इस राइटिंए लेटर तो आपी क्या है सब्जेक्ट वर्ड और ऑब्जेक्ट है तो हमें आप क्या है यहां पी क्या है क्या है कि रांग इस लाइटिंए लेटर तो आप देखिये इसको हम पैसिट में के रहें तो आप जब इस सेंटेंस को पैसिट में लाएंगे तब क्या होगा राम इस लाइटिंए लेटर अब्जेक्ट जो है आ जाए गा अलेकर इस स्वेगर यह ठाट पर्साज सिंगिलर एक किला कर देखिया इस आप यह लगाए मैं अब आई क्या लेगए रिड़ेंड ऐस्ते लाए दोटिंए बोला था कि अधिस बाद इसको बाद परफ परफ टो बेरेंप अभेराई और कि उसके दवारें बेर बहुत साथ आपको बहुत साइसे जिए आपको बाद में पढ़ाम बता आपको और अची तरह से समझ में आएगा तो ING क्या है? ING क्या है तो हमें क्या लेकर ना करेगा? बीन लेजन परेगा वोइस ठीक है अगरा एक्टिक से पेसिक ने कॉंपर्ट करें आज दो वितने आपको समझ आगया है तो देखिए अधक हमने क्या पुला था Leia Today EMPERATING इमपर्टिंब का मतलब ने तो पेले ही भी होल दिया था यह एक कमांड है जो हम वी रीक्वेस्ट कमांड ठीक है ना जो हम कहते हैं करने के लिए करते हैं क्य Россия और तो इसको क्या मोलते हैं इंपरड़्डिक शफिक्त कि तो देखिए जैसे कि फोड़ा एटस्व इसकै अपने इसлем्ट इन्मट बान सो साथेसिन में स्क्राइब इस देगानित खीना तो Ze dai discipline होज कि आंब की अपना बड़ा देरा है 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 कि का फोज करेंबर बो सेंटिंस करने क्लिए वह संक divisions कि उसके ही न पर चरक करें हैं और यह दिखने न रहा है काने किदा ब्रीमियर ओनास जियाए जदोन Só About कोई दर्जयन बोल सकते मिनलिए उसको ऑर्डर हग dak finish कृड्र मार्ण को बोल जैसे ही जाए घौड़ लेख के आँ अध्रणा जैसे की आफन दीनीति यका यहा इर को फोल यहां के लाफ खुलो Let the door be open Shut the door, let the door be shut ठीका न, shut, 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 member 3 member 3 सबने आये आग प्रक्रिक में अगर पेसिंग में लाये तो मैंने क्या गोला था member 3 आये या निए तो या ठीके, open, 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 ठीका न, member 3 है न, member 3 Please give me the book यानि क्या आये, please का मसला क्या है, request करते है किसी कोंकर जब request करते है तो मां क्या केते, please करते है ठीका न, तो मां क्या केते, please give me the book You are requested to give me the book ठीका न, you are requested to give me the book तो या आपर महन क्या है या पे लोग इंपार रिकेस्टेट टो गिव न देदो, ठीका न, तुम्हे रिकेस्ट कर रहा है, मैं तुम्हे रिकेस्ट कर रहा है, तुम्हे रिकेस्ट कर रहा हो की, तुम्हे वो किताब मुझे दो, please give me the book तुम यह रिच्वैसिट लो डिच्वैसित वोच लिच्वैस धुम्लकैा निसीuvre सब्सक्राराइस तुम्हीं धूम्हां धूम्हां धुम्हांरी क्वाँ घुस्तारीकेट्व सब्सक्राइस एड्ड़ाराइस और एदिचेत केद्वाइस, में बाँ तो तो क्या हो कर यह पहे, I I क्या हो का, an advice By my father to study well यहां पे देखिये यह क्या है, present ना, father advice के जो study present पहे ना, present engineer में तो हम क्या करें के यहां के, नहीं से क्या हो का I हो का ठीकाना, तो I क्या हो के, I के बाद अब क्या लिखेंगे, आई के वाद तो ओविस्टी हमें एनी लिखना करता है आई एम एडवाइस बाई माई यहां के क्या है सब्जेक्ट क्या होगा वाके अब्जेक्ट पे चला जाएगे किसी के आई एडवाइस बाई माई अधर उसका लिखेंगे किके, ब्रीं भी हम्हार को की ना, ब्रीं हम्हार को और फार का क्या है अब थो अब करने है, तो तो व्हाधर होगा तो क्या होगा, ब्रिंग की ओमर को भी ना, यू आर और टू ब्रिंग दी ओमर को भी ना, ये ऐसा दिया देखा, तो इम्पारिटी थेलेश में येसा बात है, तो ऐसा ध्यान से दिया देखा, तो मैं आपको एक जरूरी चीज़ बहना चाहता हूँ, कि जब हम कोई active voice करेंगे, जैसे कि मैंने टेले बड़ाता, Mohan rights की पे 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 ठेकर, तो हम एसे नहीं देखेंगे कि present पे पास्क पे इसको नहीं देखेंगे, तो चलिए आप हम थोरी examples देखेंगे थे, examples में बहुत ही clear समझने आने आएगा, ताकि online classes इसके examples अगर हम करें तो उस पे हम लोग clearly समझेगे, आप लोग की ये समझेगे मुझे इश्वास से, clearly, तो देखी है यहाँ पे किया है, the tiger killed the map, the tiger killed the map, तो यहाँ पे हम लोग, कि नोग क्या पता राक सकती है, है, active voice में, क्या है subject, main word, main word one plus object, लिकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ackी difference हे, यहाँ पे killed नहीं है, तो यहां पर खिल्ट का मत्बब यहां पर यह sentence क्या हो गया? Past, Infinite पर हो गया है ठीक है न? Past, Infinite पर हो गया है तो हम जो इसको पेसिट में लाएगे तो हम क्या करने तरहेंगे? इसको पास्ट में ही रखेंगे इसको पास्ट में ही रखेंगे तो हम लोग इसको क्या करेंगे? यह बात एक ही रहेंगी चाहिए तो यहां पर तरहीं का थोड़ा अलग होगा तो यहां पर The Tiger killed the man तो यहां पर क्या करेंगे? रिखेंगे आप The object क्या होगा? subject क्या जाएगा? The man The man The man एक कोई बोल रहा है तो दी मैं वास किल्ड का पास्टर से इसका मेंबर्ट रिंग क्या होगा किल्डी होगा किल्डी होगा तो आम एक क्या निवना पड़ेगा दी मैं वास किल्ड इसके दौरा इसके दौरा शेह के दौरा थिका ना तो चलिए खतम हो गया दूसरा एक वर की प्लेइस प्लेइस फुट वर तो यहांपे देखिए यह क्या है Ikए तो पास्पे लिटा तो यहाथ यहाथ है यहाब है look at present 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 dos it is SHुआ अइज ह Помपलना ofouse दो आप दक्रास क्या होता है हमें M, Is, and I इन थी नहीं जरुदद पर्ती है दो अधासिने एम इस आज इन थी नहीं जरुदद करती है तो यादक क्या लिखेंगे He plays football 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 यह क्या है? थात पर से सिंकला लागे सा football या होगा? Is, played यह उब्सक्राइब दिया है तो यह हमें याण तो यहां पेंगा है देखिया है दू आइंपू आई आए और वाई पॉर्द को यहां किया है कि एक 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 नहीं आता है याकिस नहीं तो नहीं आता है क्या आता है इसके बाद आ रहा होगा यू सब्जेक्ट में आजगा यू हम निखेंगे सको यू आ ठीक है ना आ यू क्या होगा यू आ यू आ आगे आ जाएगा तो है अन्याया आ आगे लगा प्रेंट तो क्या होगा है आगे लक्तितों किया होगा आ इसके शी वासिंगे सोर्फ यह पी एक आए है सब्जेक्ट मेंकंट मीनिक वाट प्लाइटश हो और चेक्ट तो यह वागा एस सॉंग was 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 तो was लेगा was क्या होगा हम ने क्या मुला था कि I am जेगर रहे तो हमें being ठीका ना उचले being लगाना ही पड़ेगा तो क्या होगा the song was being some by heart the song was being some by heart ठीका ना तो या पर देखिए रहें तो यह सों वास तो रहे गाई वास एकी सोंगी वास इसके वास बीन सांग मेंबर्ण सिंकर मेंबर्ण थी गया है sings and sum so sum was being sum by half ठीके so yeah तो यापके हाँ देखे हो she doesn't play well she does not play well so she does not play well क्या है निगेटिट ले है ना यह एफाकेटिटिक पे यह भी जैसे एफाकेटिक पे था भौाफिण भौल he plays फूल फूल बहुत हो यापके क्या है तो क्या है एफर्मेटिव में नहीं है यह क्या है निगेटिव पे तो हम क्या करेंगे इसको शी डासनर प्ले प्रिकेट तो हम इसको एफर्मेटिव पे तो हम क्या करेंगे प्रिकेट प्रिकेट क्या है, 5% सिंगलर, तो प्रिकेट के बाद क्या होगा, प्रिकेट इस नौट प्लिट बाई हाँ, तो क्या होगा, प्रिकेट एकी है, तो इसमें क्या होगा, प्रिकेट इस नौट प्लिट बाई हाँ, क्यों कि क्यों नौक हुआ कि की है? जो बोल रहा है यह निगेटिब पे बोल रहा है तो हम क्या होगा? प्रिकेट इस नॉट ग्लिटा इए और एक देण विल इंफॉर्ण दिए अबाउट इखें देण उइफॉर्ण यूबाउट इखें यू वी ताप उसको उसके क्या होगा बी हम बठाए रहे पीछा इंडिपिट में अपर रहे ताप उसको क्या लगा है कि यू वी इंफर्ड बाई देख देख देशिक क्या होगा या आपकर देख आपड यू इंफर्ड गॅ Ricky बाए देख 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 सिर अजर्ट ऑड़ा प्रिह साम लिप इंफर देख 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 या आपकर देख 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 यहां पहां इन होगा अब चानाो सबत्यानोस ड़ेब भडोकर आपकर लोकर देख ची प hmड़िशáticas तो हम क्या निखेंगे? एस निखेंगे, ठीका ना? He has, this movie has ठीका न? ठीका न? ठीका न? तो क्या निखेंगे हम? This movie has been watched by me. This movie has been watched by me. बिन रगेगा. This movie has been watched by me. यह यहा करना यह जब have और has जब हम sentence पे होगाता हम तो हम जब पेसिंदे करेंगे तो इसको हम बिन रगें बिन रिकेंगे, लिकिन यहांपे has क्यों लगा? यह आपको चाहना परिका has लगा, ठीका यहांपे this movie है तो यहांपे ठीका न? This movie has been watched by me. I mean. ठीका न? Why did he call me? यहांपे question है, यहांपे यहांपे धीका न? तो इसको आपके न? तो इसको आपके न? वास यहांपे न? वाई दीका न? तो आपके का न? वाई दीका न? यहांपे वाई वाई यहांपे वाई कि आगा है तो हम एक बाइल सकते हैं तो हमें तो यहां लिख दी ना तो वां यह व्यार दिए इसकर हमें हमें वाइल एक यह पंस पहें जिलेंगे वां सफेल के बाता हूं जब शचेज रखते ताँ इनके साहँ हमें होया डिना होता है Why you was the accepted? Why were you all right? तो यह भी question ने हो जाएगा Next है How much does he love his brother? How much does he love his brother? इतना वो अपने भाई को इतना वो प्यार करता है तो क्या होगा? दू और गास्ते होगा तो यहां के क्या होगा? एमिजार तो क्या होगे? How much How much Is His brother Loved by Him How much is his brother Loved by फिंकि यहां के क्या है? His brother यहां के एक ही भाई को बोल रहे है तो अब हम Do or does is क्या होगे? क्या है? बेटे का यहां के ओफिस भी बाते Easy बेटे का ठीक है? 3rd person है ठीक है? और यहां के क्या है? Brother एक ही एक ही भाई होगे तो क्या होगे? How much is his brother last by a question एक मत बूला Question मत लगाने कम मत बूला? राजनी We have met रश्टी बाई लेगे राजनी subject रश्टी object तो यहां पे एक है future future perfect राजनी We have met रश्टी बाई लेगे future perfect तो हम लोग क्या देंगे रश्टी रश्टी established राजनी subject will have been met by रश्ती by रश्टी ऱश्टी रश्टी तो बतलब इविन के टाइम बड़ रजनी रजनी से उराकात कर चुकी होगी कर्चिकी होगी, ठीके, future perfect, तो यहां पे हमने, रश्नी will have been met by रश्नी, रश्नी के साथ, वो, इविनिंग पे मुला का कर्चिकी होगी, ठीके, I did not do it, trust me, I did not do it, trust me, तो यहां पे क्या है, did not it, ठीके, negative play, past negative play, ठीके, तॉम क्या है कि इसको, was अर यहां क्योंगा होगा, ठीके, was और यहां करें लिखेंगे, तॉम क्या लिखेंगे, it was not done, क्या होगा में पर्ची ते आइए, वाफिस की में पर्ची लिखेंगे, दो इत थीके, it was not done by me, trust me, आपको समझ में आ गया होगा इतना ठीक है तो यहाँ पर हम लोग राश्ट कर लेते हैं यह बहुत ही कुछ-कुछ सुडेंट्स को बहुत ही रिफिकल करता है कैसे हम तो इसको पेसित में चेंज देगा लिकिन इतना कुछ से यह अगर समझ लिए तो कर दी समते हैं ठीक है तो आईक यह और यह आपक क्या हो है आइक असकी प्रया पर क्या होगा बीन तो अमें लगडा ही परते हैं मैं तुम्想र तो आप क्या दिए नहीं आपके है यह आपके यूगे साने पर अप्जफ्यक परुद्ध यूजने करें पर दो इन आपके यूजने क्या है? Asked क्या होगा? आइसे क्या होगा? Me Since morning सबचने रहा उसके बाद प्या है? यह क्या है यह क्या है यह क्या है He will be opening door at the moment He will be opening door at the moment मतलब क्या है? वो door open करेगा इस moment तो इस बाद वो door वो अपना open कर लेगा He will be opening door at the moment तो क्या होगा इसने? Door Will be इस बाद क्या होगा Will be being opened by him at the moment इस moment को उपना में वो door open कर चका है तो next She had been reading the novel for once महिने तक वो novel प्ल रही है She had been reading the novel for once महिने तक वो प्ल रही है She had been reading the novel for once तो इसमें क्या लिखे के हैं हम लोग ये क्या है ये क्या है past perfect continuous ठीक है न है past perfect continuous तो हम लोग past perfect continuous ये क्या है past perfect continuous had been reading past perfect continuous ठीक है वो प्ल रही थी वो पशी had been reading the novel for once महिने तक को वो novel प्ल रही थी तो हम क्या निखेंगे that novel had been object had been being read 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 हम लोग का जो बोके कर से हम बोलते है तब read का read हो जाता है किके that novel had been read had been being read by hard इसलिए hard for months तो यह आपको लस्तिया he will have been watching he will have been watching cartoon since morning मैंनी विछती है तुम जब वहापे पहुचा के तब वो cartoon देख रहा होगा तुम देख रहा होगा future perfect 45th तुम क्या देख रहे ही इसको watching है तुम देख में आएगे है object क्या देख रहाएगा cartoon will have been been cartoon will have been been watched watched by him since since morning when you reach when you reach there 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 तो यहां पे तक हम ने यहां पर ब्रूल यहां पर आंपने वील क्यों नहीं लगें, तो दूबार आलम दोए दा मादा मbal Regal जासे by you will have been watching carton in from morning when you will reach there. ner faster कि तो अच इतना ही औरिया तो अना कि मुझे जा भीडियर कि आपको समझ न है वसब आप लोगण कई लूब आपको and मैंने स्ने के भाला का चलो प्हस्ट पहले से देख रहे जीज़ लोग सक्क बार में सर्वी जना घुश्ट ले जो ओ लाज के लिए इतनाइब